आने वाला बीस दिसंबर 20 दिसंबर 2021, कुछ ही दिन शेष है, आने ही वाला है, है ना, एक से दो दिनों बाद आने वाला है। आज 18 तारीख है, 20 तारीख को हम एक ओरिएंटेशन रख, सेशन रखेंगे, वर्कशॉप सेशन रखेंगे। हम एक वर्कशॉप सेशन रखेंगे जिसमें इस वर्कशॉप सेशन में <clears throat> IAS exam और पीसीएस एग्जाम, पीसीएस में आपके सभी पीसीएस एग्जाम सम्मिलित हैं, UP PCS exam, Bihar PCS exam, है ना, बीपीएससी में इस पे एग्जाम लिख देता हूं आपके, यूपीपीएससी, आईएएस तो देखो है ही, सबसे प्रमुख एग्जाम ये है, इसको मैं हमेशा लेके चलता हूं। बीपीएससी, जेपीएससी, एमपीपीएससी, सीजीपीएससी, यूकेपीएससी, इसके बाद आपका आरएएस का एग्जाम है, है ना, और एचपीएससी है, <clears throat> हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन। इन सभी परीक्षाओं को ध्यान में रखते हुए आप सभी का एक व्यापक ओरिएंटेशन सेशन होगा जो कि लगभग साढ़े दस बजे से चालू होगा। कहाँ पे? गाजियाबाद केंद्र में। गाजियाबाद में आपकी संस्था है, तो आप में से जो लोग आना चाहें वो आ सकते हैं, ठीक है, आना चाहें तो आप लोग आ सकते हैं, गाजियाबाद में ये होगा, निःशुल्क है पूरी तरीके से, ये निःशुल्क रहेगा ओरिएंटेशन सेशन। यहाँ पर आपके जितने भी प्रश्न हैं <coughs> सभी प्रश्नों के बारे में आप लोगों के जो भी क्वेश्चन होंगे तैयारी को लेकर के या फिर तैयारी के अलावा, मतलब आपकी तैयारी से लेकर के आपके सफलता तक के जितने भी प्रश्न होंगे, इन सभी प्रश्नों का मैं इत्मीनान से उत्तर दूंगा। तो साढ़े दस बजे ये सेशन प्रारंभ हो जाएगा। दस बजे आपकी रिपोर्टिंग टाइम है, मॉर्निंग में दस बजे आप लोग आ जाइएगा। जितने बच्चे हैं कहीं भी हैं आप, एक दिन के लिए आप लोग इस सेशन से सम्मिलित हों। इसके बाद आपकी नई क्लासेस चालू हो रही हैं। इस वर्कशॉप सेशन के साथ, इस ओरिएंटेशन सेशन के साथ आपका संस्थान में ऑफलाइन बैच भी प्रारंभ होगा। लेकिन अभी आपको पता है कि ओमिक्रॉन जो वेरिएंट है कोविड का, उसको लेकर केसेस लगातार बढ़ रहे हैं, हर जगह बढ़ रहे हैं। तो <clears throat> अभी तो केस कम ही है, लेकिन अब देख रहे हैं, कल मैं स्वास्थ्य मंत्रालय का भी देख रहा था कई सारी चीज़ों का, तो बहुत लिमिटेड बच्चे ही हम गाजियाबाद केंद्र में बुलाएंगे। गाजियाबाद केंद्र में जो आना चाहेंगे तो मात्र हम यहाँ पर 25 से 30 बच्चे ही चाहते हैं कि यहाँ पर आएंगे, इससे ज़्यादा बच्चों के लिए बाकी लाइव रहेंगे, घर बैठे क्लासेस करेंगे, लाइव रहेंगे, घर बैठे क्लासेस करेंगे। क्योंकि जो क्लास होंगी, क्लास में आपको बता देता हूँ, जो क्लासेस प्रारंभ हो रही है संस्थान में 25 20 को तो आपका क्या है, ओरिएंटेशन सेशन है, 20 को आपका वर्कशॉप सेशन है। यहाँ पर आपकी तैयारी को लेकर के 2022 के में एग्जाम दे रहे हैं, 2023 में एग्जाम दे रहे हैं, 2024 में एग्जाम दे रहे हैं, जितने भी बच्चे हैं जिन्होंने इस बार ग्रेजुएशन कर लिया है, इससे पहले ट्वेल्थ बहुत सारे बच्चे पास आउट होंगे, जो ग्रेजुएशन में अभी चल रहे हैं, ग्रेजुएट हो चुके हैं, जो सीनियर हैं, तो आप 2022, 23, 24 में जो भी तैयारी आप लोग कर रहे हैं, इतने सभी एग्जाम को, इन सभी एग्जाम की तैयारी आप कर रहे हैं, आप आईएएस की तैयारी कर सकते हैं, UPPSC, BPSC, JPSC, MPPSC, CGPSC, UKPSC, RAS, HPSC, है ना, या अदर्स जो भी हैं, आपकी जो प्रॉब्लम सोल्यूशन है आपके दिन प्रतिदिन के जीवन से जुड़ी हुई, हर तरीके के प्रश्नों का संपूर्ण समाधान मैं देने जा रहा हूं 20 तारीख के वर्कशॉप सेशन में। फिर आपकी जो क्लासेस चालू होंगी 25 दिसंबर से चालू होंगी, इसके रजिस्ट्रेशन आपके प्रारंभ है, रजिस्ट्रेशन आपके स्टार्ट हो जाएंगे। देखो क्लास का जो मेथड है, दो प्रकार का क्लास का मेथड है, एक तो आपका ऑफलाइन है, ऑफलाइन है और दूसरा आपका ऑनलाइन है। <clears throat> क्लासेस कौन-कौन सी शुरू हो रही हैं, रजिस्ट्रेशन ओपन हो चुके हैं। आज ही Azad IAS Academy का जो एप्लीकेशन है वहाँ पर रजिस्ट्रेशन प्रारंभ हो गया। Azad IAS Academy के एप्लीकेशन पे रजिस्ट्रेशन हमने प्रारंभ किया ऑफलाइन का, ठीक है। क्या-क्या क्लासेस चालू हो रही हैं, जिनको ऑफलाइन आना है, ऑफलाइन में मात्र हम यहाँ पर 25 से 30 बच्चों से ज़्यादा नहीं लेंगे, ताकि सोशल डिस्टेंसिंग के साथ बच्चे यहाँ पर बैठ सके। ऑनलाइन में बच्चों की जो संख्या है अभी 565 बच्चे हो चुके हैं ऑनलाइन में, ठीक है। सब्जेक्ट वाइज बच्चे अब इसमें जुड़ेंगे और <clears throat> इससे ज़्यादा लगभग 1000 के आसपास बच्चे हम चाहते हैं कि यहाँ पर ऐड हो जाएं। यहाँ पर हम संख्या कम रहना चाहते हैं, यहाँ पर आप मैक्सिमम संख्या जितने भी बच्चे जुड़ना चाहते हैं आसानी से जुड़िए, इजीली आपको टाइमली क्लासेस होंगी। अब सब्जेक्ट कौन-कौन से हैं आपके जिनसे ये क्लास प्रारंभ हो रही है ऑफलाइन की। सबसे पहला सब्जेक्ट आपका जो रखेंगे हम, ठीक है, सबसे पहला सब्जेक्ट है आपका वो है <clears throat> भारतीय अर्थव्यवस्था, भारतीय अर्थव्यवस्था, अर्थव्यवस्था, ठीक है। दूसरा है अंतर्राष्ट्रीय संबंध, अंतर्राष्ट्रीय संबंध, संबंध, ठीक है। एक सब्जेक्ट और है आपका विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, ये ऑफलाइन का है, ये, ये ऑफलाइन में रहेगा। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी केवल ऑफलाइन में पढ़ाया जाएगा। भारतीय अर्थव्यवस्था मेरे द्वारा पढ़ाया जाएगा, मेरे द्वारा पढ़ाया जाएगा। इसकी टाइमिंग जो रख रहे हैं हम साढ़े ग्यारह बजे से रख रहे हैं, इलेवन थर्टी से प्रारंभ होगा। जो यहाँ पे भारतीय राज व्यवस्था की क्लास चल रही है, है ना, वो क्लास की टाइमिंग आपकी शिफ्ट कर दी जाएगी, उसका मैसेज आ जाएगा आपके ग्रुप में, चार से साढ़े पाँच वो कर दिया जाएगी। आज मैंने क्लास में डिस्कस भी किया था आप लोगों से, ठीक है। तो ये आपकी चलेगी साढ़े ग्यारह से क्लास चलेगी आपकी थर्टीन थर्टी तक दो घंटे की क्लास आपकी भारतीय अर्थव्यवस्था की होगी, प्रारंभ करेंगे हम लोग, ठीक है, मेरे द्वारा प्रारंभ होगी, डिटेल से होगी। इसका लाइव कोर्स की भी लिंक आ चुकी है और इसका ऑफलाइन भी एडमिशन अभी ओपन हो गया है, डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, azad ias academy का एप्लीकेशन में आपको मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में सारी चीज़ें आपको डिटेल मिल जाएगी, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में आपके कोर्स ऐप सबकी लिंक आपको यहाँ पर मिल रही है, ठीक है। तो आप लोग सभी लोग क्या करेंगे, आप लोगों को इसमें जुड़ जाना है। एक नंबर भी दे रहा हूं मैं आपको संस्थान का, ताकि जो भी होता है इस नंबर से ज़रूर संपर्क कर लिया करो व्हाट्सअप में, nine one one five two six nine seven eight nine, ठीक है, nine one one five two six nine seven eight nine, यहाँ पे व्हाट्सअप करिए। व्हाट्सअप करके आप बता सकते हैं कि आपकी जो भी प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है। बाकी ऐप की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, ऐप की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, यहाँ पे आपको कोर्स की लिंक मिल जाएगी, लाइव कोर्स की भी लिंक मिल जाएगी, और आपको जो ऑफलाइन कोर्स है उसके लिए, ऑफलाइन कोर्स के लिए आप यहाँ पे कंसल्ट कर सकते हैं, ऑफलाइन लिख सकते हैं, या ऑफलाइन के लिए आपको azad ias academy का ऐप देखना पड़ेगा। यदि ऑफलाइन आना चाहते हैं तो azad ias academy के ऐप में आएंगे, अभी मैं दिखा भी दूंगा इस एप्लीकेशन में, ठीक है। अभी ऑफलाइन वाले जो ऑफलाइन आना चाहते हैं उनको तो azad ias academy ऐप से ही हम एंट्री देंगे। देखिए करना क्या है, मैं एक बार दिखा देता हूँ आप लोग को। ये आप लोग का azad ias academy का ऐप है और इस पर कोर्सेज आपके आ चुके हैं, ठीक है। यहाँ पे जो कोर्सेज चलने हैं, सब्जेक्ट जो चलने हैं ये आ चुके हैं। सब्जेक्ट वन टाइमिंग लिखी होगी नाइन थर्टी से, यहाँ पे देखेंगे सब्जेक्ट वन सब्जेक्ट टू, यहाँ पे जाएंगे स्टोर वाला सेक्शन है, यहाँ पे सब कुछ आपको मिल जाएगा। Subject one, subject two, subject three, तो यहाँ पे कौन सा कोर्स होगा ये भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। सब्जेक्ट टू में इंडियन इकोनॉमी की कोर्स है, अलग अलग रजिस्ट्रेशन शुल्क है, ऑफलाइन की रजिस्ट्रेशन शुल्क थोड़ी ज़्यादा है लेकिन कम है, टू थाउजेंड पर सब्जेक्ट ही है ऑफलाइन की। दो महीने तीन महीने में आपका कोर्स यहाँ पे सब्जेक्ट वाइज कंप्लीट होगा ऑफलाइन में। ऑफलाइन अलग है और जो ऑनलाइन है, ऑनलाइन की फ़ीस बहुत कम है, लाइव क्लास होगी ऑनलाइन में, इंडिपेंडेंट जो सब्जेक्ट है। तो अंतर्राष्ट्रीय संबंध भी आज आपका, इसका भी कोर्स आपका पब्लिश हो जाएगा, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय संबंध भाई गुरुबचन सर के द्वारा ही पढ़ाया जाएगा, ठीक है। गुरुबचन सर के द्वारा सिविल सेवा के क्षेत्र में एक बहुत व्यापक अनुभव है सर को। तो अंतर्राष्ट्रीय संबंध और इसकी टाइमिंग जो हम रख रहे हैं उसकी टाइमिंग रहेगी आपकी दो बजे से लेकर के टू पी एम टू आपका फोर पी एम आपकी ये क्लास रहेगी। दो से चार क्लास रहेगी अंतर्राष्ट्रीय संबंध की। भारतीय अर्थव्यवस्था की क्लास रहेगी आपकी ये ये लाइव क्लास है आपकी, ठीक है। ये लाइव क्लास है, आपको ध्यान रखना है। बाकी दो लाइव क्लास आपकी और चालू हुई है ये, लेकिन ये दोनों लाइव क्लास एक ही ऐप में है, आज़ाद यूपी पीएससी एकेडमी के ऐप में है। जितने बच्चे आईएएस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं आप लोग दो ये लाइव क्लासेस से जुड़ सकते हैं। आज़ाद यूपी पीएससी एकेडमी में दो लाइव क्लासेस आपकी चालू हो रही हैं। पहला है आंतरिक सुरक्षा, आंतरिक सुरक्षा ये रावेन सर के द्वारा प्रारंभ की जा रही है ये क्लास, ठीक है। और दूसरा है आपका डिजास्टर मैनेजमेंट, डिजास्टर मैनेजमेंट, दोनों लाइव हैं, ये ऑफलाइन नहीं है, केवल लाइव है, ठीक है। आपदा प्रबंधन, आपदा प्रबंधन, ठीक है, तो ये आपकी क्लासेस हैं आंतरिक सुरक्षा और आपदा प्रबंधन की दो क्लासेस आपकी, ये रावेन सर के द्वारा, लेकिन इसका एप्लीकेशन एक ही है, आज़ाद यूपीपीएससी एकेडमी। बाकी ऑफलाइन जो क्लासेस हैं आपकी, उनका रजिस्ट्रेशन आपका azad ias academy के ऐप में है। ठीक है, आंतरिक सुरक्षा और आपदा प्रबंधन की क्लास है आपकी आज़ाद यूपीपीएससी एकेडमी एप्लीकेशन में, ये पढ़ाएंगे रावेन सर आपके। ठीक है, और azad ias academy में आपका ऑफलाइन बैच की ये जितने भी रजिस्ट्रेशन है, ये आपका देख रहे हैं ना, रजिस्ट्रेशन जो आपका है ऑफलाइन बैच का, ये आपको azad ias academy ऐप में मिलेगा। ऑनलाइन आपका डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगी ऐप की, आप उसके माध्यम से जाके ऑनलाइन देख सकते हैं। ऑनलाइन आपको इकोनॉमी है, इंटरनेशनल रिलेशन है, लाइव क्लासेस भी होंगी, लाइव क्लास होंगी, आप संस्थान भी आ सकते हैं। तो ये आपके प्रारंभ हो रहे हैं। टाइमिंग मैंने आपको बताया, इकोनॉमी की टाइमिंग 11:30 टू 13:30 है। जितने बच्चे इकोनॉमी में लगभग हो चुके हैं, काफ़ी बड़ी संख्या हो चुकी है बच्चों की, तो अभी जो लोग प्रतीक्षा कर रहे हैं, नहीं तो फिर समय के साथ चीज़ें बदल जाएंगी। हाँ, दीपक साहू जी कह रहे हैं सर ये classes IAS pre cum mains and mains only batch में जिन्होंने लिया है उन्हें कोर्स में मिलेगा। देखो क्लासेस जितनी भी हमारे यहाँ पे हो रही हैं ये सारी हम अपडेट कर देते हैं अपने फाउंडेशन कोर्स के छात्रों को। तो जो फाउंडेशन कोर्स में जुड़े हैं आपको तो अपडेटेड मिलेगा ही कंटेंट, वो बाद में अपडेट हो जाएंगे जब कंटेंट यहाँ से रेडी हो जाएगा। जैसे यहाँ पे पॉलिटी चल रही तो पॉलिटी सभी को फाउंडेशन कोर्स में पहुँच गई होगी। बीना मौर्य जी आप व्हाट्सअप करिए, व्हाट्सअप से आपको रिप्लाई मिलेगा। अभी थोड़ा सा व्यस्तता ज़्यादा है सर की, तो लेकिन फिर भी हमारे प्रयास यही रहता है कि आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन जल्द से जल्द हो जाए। ठीक है, तो आप 9115269789 इस नंबर पे आप संपर्क कर लीजिए। बाकी दूसरे नंबर भी हैं संस्थान के, 7982 वाला नंबर है, उस नंबर पे कॉन्टेक्ट कॉन्टैक्ट कर लीजिए। ठीक है, मैं एक नंबर और आप लोगों को बता देता हूँ, azad ias academy के कुछ नंबर आप लोगों को मैं सूचित कर देता हूँ ताकि आप लोगों को कोई दिक्कत ना हो। <clears throat> अगला नंबर है 7982705327, ये नंबर है, इस नंबर से आप लोग संपर्क कर सकते हैं। ए 7982705327 दूसरा नंबर ये है। ठीक है, और आपको जानकारी मिल जाएगी। तो क्लासेस जो चालू होंगी, वर्कशॉप सेशन 20 तारीख को है, 20 को सब लोग आइए गाजियाबाद में। गाजियाबाद में आप, गाजियाबाद आपका उत्तर प्रदेश में पड़ता है, ठीक है, यूपी में पड़ता है। कहाँ पड़ता है? यूपी में। कहाँ है आपका? यूपी में। 20 तारीख को वर्कशॉप सेशन है, 10:30 बजे से चालू है आपका। और ये आपका जो गाजियाबाद, आपका भी गूगल में सर्च करिए azad ias academy गूगल में, तो आपको गूगल मैप में azad ias academy का एड्रेस आ जाएगा। वैसे एड्रेस मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, बाकी डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा आपको। F10 Puri house, F ten Puri house, Azad IAS academy, Azad IAS academy, ये हमारा एड्रेस है। Puri house, Nehru Nagar third, Nehru Nagar third, Nehru Nagar third, Rakesh Marg, Rakesh Marg, Ghaziabad, Ghaziabad, ये संस्थान का एड्रेस है, ठीक है, उत्तर प्रदेश, ये संस्थान का एड्रेस है। इस एड्रेस पे आप लोग को आना है। वैसे गूगल में आपको ये पूरा एड्रेस मिल जाएगा, गूगल में, संस्थान की वेबसाइट्स पे, हर जगह पे आपको ये एड्रेस मिल जाएगा। तो आप लोग इस एड्रेस के माध्यम से इसको लिख लो। आप कभी गाजियाबाद आएंगे, कब? 20 दिसंबर को आइए। 20 दिसंबर अब आपका नज़दीक ही है, बहुत बच्चे के लगातार ये थी 20 दिसंबर को। और टाइमिंग क्या रहेगी आपकी? 10:30 AM, morning में आना है 10:30, ठीक। तो गाजियाबाद सेंटर पे जो लोग आ सकते हैं वो आ जाए, कोई दिक्कत नहीं है। नहीं नहीं, जो लोग बहुत दूर हैं उनके लिए तो फिर क्लास आपको रिकॉर्डेड आपको मिल जाएगी, वो तो फिर थोड़ा, लेकिन आप लोग रूबरू होकर के बातचीत करना चाहते हैं कोई भी, देखो मैं भी तो आता हूँ आप लोग के यहाँ, ठीक है, लेकिन जो लोग नज़दीक हों, जिनको संस्थान आना हो, जो आ सकने में संभावना पॉसिबिलिटी हो, वही आए, सबके लिए नहीं है। जो लोग आ सकना चाहें उनके लिए है ये व्यवस्था, ठीक है, तो वही आए और बाकी कोई दिक्कत नहीं है। आप लोग तो संस्थान आकर के आप लोग पढ़ना चाहते हैं तो उनके लिए सारी व्यवस्थाएं की गई।